दोस्तों, आज हम बनाने जा रहे हैं मूली की बहुत ही स्वादिष्ट सब्ज़ी। सच मानिए दोस्तों, आप अगर एक बार इस तरीके से muli ki sabji को बना के खा लेंगे तो बार बार इसी तरीके से आप सब्ज़ी को बनाओगे। तो चलिए आज की रेसिपी को स्टार्ट करते हैं। आप अगर मेरे चैनल पर नई आई हो तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब और लाइक कीजिए। सबसे पहले हम यहाँ पर एक मूली ले लिया है। मूली को छील कर धोकर अच्छे से साफ़ कर लिया है हम। एक इंच दूरी पर इसे हम काट लेते हैं। अब हम एक नाइफ की मदद से सारे मूलियों को इसे होल कर देंगे ताकि इसमें मसाले अच्छे से अंदर तक जा पाए। सारे मूलियों को हम छेद लिया है। अब चलिए इसके बीचों बीच हम फाड़ लेते हैं। अब हम मसाले को रेडी कर लेते हैं। चलिए मसाले में लिए हैं हम एक चम्मच खड़ा धनिया, दो चम्मच पीली सरसों, आप पीली चाहे काली कोई से भी ले सकते हो, आधे चम्मच खड़ा जीरा, तीन हरा मिर्च, चार पाँच काली मिर्च और सात आठ लहसुन के कलियाँ। अब चलिए इसे हम पीस लेते हैं। मसाले को हम पीस लिया है। अब चलिए मूली में कुछ मसाले को ऐड कर लेते हैं। एक चम्मच धनिया पाउडर, एक चम्मच जीरा पाउडर, एक चम्मच कश्मीरी लाल मिर्च पाउडर, आधी चम्मच नमक, आधी छोटा चम्मच हल्दी पाउडर और दो चम्मच दही को डालकर अच्छे से हम इसे मिक्स कर लेते हैं और पाँच मिनट रेस्ट के लिए इसे हम छोड़ देते हैं। पाँच मिनट के बाद देखिए मूली मेरा रेडी है सब्जी बनाने के लिए। अब गैस पर हम एक कढ़ाई को चढ़ा लेते हैं। इसमें एक बड़ा चम्मच तेल को हम डाल लेते हैं। तेल मेरा गर्म हो चुका है। अब इसमें एक तिहाई मेथी के दाने को डालकर अच्छे से चटकने देते हैं। आधी चम्मच हल्दी पाउडर और एक चम्मच कश्मीरी लाल मिर्च पाउडर को हम तेल में ऐड करके अच्छे से मिक्स कर लेते हैं। अब पिसा हुआ मसाले को तेल में डालकर अच्छे से भून लेते हैं। दो मिनट मसाले को ऐसे ही हम खुला भुनेंगे। बाद में हम ढक के पाँच मिनट तक अच्छे से मसाले को कुक करेंगे। मसाले को ढक के भूनते हुए यहाँ पाँच मिनट हो चुका है। अब चलिए इसे हम एक बार चेक कर लेते हैं। मसाले मेरा भून चुका है। देखिए इसमें से तेल सेपरेट होने लगा है। अब मैरिनेट किया हुआ मूली को हम मसाले में डाल लेते हैं और दो मिनट इसको अच्छे से भून लेते हैं। मूली को भूनते हुए यहाँ पे दो मिनट हो चुका है। अब चलिए मूली के पत्ते को भी इसमें हम डालकर अच्छे से मिला लेते हैं।
दो हरी मिर्च और बचा हुआ मसाले में आधा गिलास पानी को डालकर हम सब्ज़ी में डाल देते हैं। आधी छोटी चम्मच नमक को हम सब्ज़ी में डाल लेते हैं और थोड़ी सी कस्तूरी मिर्च को भी हम क्रश करके डाल देते हैं। छः से सात मिनट इसे ढक के अच्छे से पका लेते हैं। सब्ज़ी को पकाते हुए यहाँ सात से आठ मिनट हो चुकी है। अब चलिए इसे हम चेक कर लेते हैं एक बार। सब्ज़ी मेरा बन के रेडी है। अब चलिए गैस को हम बंद कर लेते हैं। इस सब्ज़ी को आप चावल, पूरी, पराठे किसी के साथ भी खा सकते हैं, बहुत ही स्वादिष्ट लगते हैं। सब्ज़ी मेरा बन चुकी है। अब चलिए हम सब्ज़ी को एक बाउल में सर्व कर लेते हैं। मेरे इस रेसिपी को आपको अच्छा लगा हो तो प्लीज़ वीडियो को लाइक करें और अपनी फ्रेंड सर्कल में वीडियो को शेयर करें। और मेरे चैनल पर आप पहली बार आई हो तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को दबाना बिल्कुल ना भूलें। तो मिलते हैं नए एक रेसिपी के साथ, तब तक बाय बाय, टेक केयर दोस्तों।